हाथी और दर्जी की कहानी सानों पहले एक गाव रतनापुर में एक जानामाना मंदिर था. उस मंदिर में रोज एक पुजारी पूजापाट करता था. उस पुजारी के पास अपना एक हाथी था, जिसे वो अपने साथ रोज मंदिर लेकर जाता था. सभी गाव के लोग हाथी को बहुत पसंद करते थे हाथी भी मंदर में आने वाले सभी शद्धानों का खूप स्वागत सक्कार किया करता था सुबह पूजा पाठ खुंग करने के बाद पुजारी अपने हाथी को नहलाने के लिए तालाब में लेकर जाता था रोज हाथी तालाब में नहाने के बाद घर लोटते समय दर्जी की दुकान पर रुखता था दर्जी भी रोज हाथी को प्यार से एक केला खाने को देता हाथी केला खाने के बाद अपनी सूर से दर्जी को नमस्ते करके पुजारी के साथ घर चला जाता था ये सब हाथी और पुजारी की रोजमर्रा की जिंदगी का एक हिस्सा था एक दिन हाथी जब दर्जी की दुकान पर केला खाने के लिए रुका तो दर्जी को शरारत करने का दिल हुआ उसने हाथी को केला देने के बाद अपने हाथ में सुई रख ली जैसे ही हाथी ने उसे नमस्ते किया, दर्जी ने उसकी सून पर सुई चुभा दी सुई चुपते ही हाथी जों से चुभारते हुए करहाने लगा दर्जी ने हाथी के दर्द का खूब मजाक उड़ाया और जोर-जोर से हंसने लगा पुजारी को पता नहीं चला कि क्या हुआ वो हाथी को सहलाते हुए अपने घर लेकर चला गया अगले दिन फिर पुजारी और हाथी तालाप से लोट कर आ रहे थे पुजारी कुछ दूर रुक कर लोगों से बात करने लगा हाथी रोज की तरह दर्जी की दुकान पर रुक गया आज हाथी ने अपने सून में कीचर भर लिया था दर्जी अपनी दुकान में बैठ कर कपरों की सिलाई कर रहा था जैसे ही हाथी ने दर्जी को देखा वैसे ही हाथी ने उसकी पूरी दुकान पर कीचर फैंक दिया उस कीचर में दर्जी तो भीगा ही बल्कि उसकी दुकान के सीले हुए कप्रे भी ख्राब हो गए इस सबसे दर्जी समझ गया कि मैंने कल जो किया था, उसी का दंड हाथी ने मुझे आज दिया है दर्जी को अपनी कलती का एहसास हुआ और वो हाथी के पास भाग कर गया उसने हाथी से माफी मांगने की कोशिश की उसने कहा, हे गजराज, आपने बिल्कुल सही किया दर्जी को मनही मन बहुत बुरा लग रहा था उसने अपने मजाकमस्ती के चक्कर में एक अच्छा दोस्त हाथी खो दिया था उस दिन से दर्जी ने ठान ली कि वो किसी को भी मजाक में भी नुकसान नहीं पहुँचाएगा कहानी से सीख दर्जी और हाथी की कहानी से यह सीख मिलती है कि किसी के साथ भी बुरा व्यवार नहीं करना चाहिए मजाक में भी नहीं